नमस्कार मित्रों, आज मैं nutritional content of sugar beets माने जिसको हम चुकंदर कहते हैं, चुकंदर के बारे में मैं सूक्ष्म पोषक तत्वों का जो उसमें है उसको मैं बताने का प्रयास करूँगा। इसमें ये बताया है कि आप कोई भी इसको खा सकता है बड़ी आसानी से, बड़ा ही लाभकारी है। और इसमें बता रहे हैं कैलोरीज एंड फैट्स, तो कैलोरी इसमें बता रहे हैं अगर जो तो आप बयासी ग्राम ले रहे हैं उसको चुकंदर को, तो इसमें 35 कैलोरी होती है ऊर्जा। और इसमें फैट फैट ज़ीरो है, ज़ीरो इसमें है, फैट बिल्कुल भी नहीं है। आप जिसको मोटापा कम ज़्यादा करने का इरादा हो तो वो आप इससे काम निकाल सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट एंड फाइबर, फाइबर कितना होता है, कार्बोहाइड्रेट कितना होता है, इसके बारे में बताना चाहूँगा। इसके लिए इसमें बताया है कि आठ ग्राम कार्बो कार्बोहाइड्रेट होता है। लिखा है you make the eight grams and carbohydrate with each sugar beets you eat. आठ ग्राम इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। And this includes six gram nutritional sugar, इसमें जो शुगर होती है वो छः ग्राम होती है। एंड और आगे बताया है कि इसमें फाइबर कितना होता है, कि फाइबर, हाँ फाइबर है, फाइबर इसमें बता रहे हैं। देखो नीचे एक लिखा है these are also two grams of fibre in sugar beets, इसमें दो ग्राम फाइबर होता है। और आगे क्या होता है मैं बताना चाहूँ, प्रोटीन है तो इसमें जो है ना प्रोटीन इसमें बताते हैं वन ग्राम, एक ग्राम प्रोटीन होती है। और इसमें आगे देखें, हाँ विटामिन्स एंड मिनरल्स बता रहा हूँ। इसमें विटामिन और मिनरल्स इसमें देखो, इसमें लिखा है one beet six percent vitamin C होती है इसमें। और इसमें चार प्रतिशत फोर परसेंट आयरन होता है और दो परसेंट कैल्शियम होता है। इसमें दो परसेंट कैल्शियम होता है। ये होता है इसके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। और भी बहुत कुछ होते हैं इसमें, तो काफ़ी चीज़ें कुछ होती हैं। तो ये है, अगर जो कैल्शियम की कमी है तो वो भी पूरी करेगा, प्रोटीन की कमी है तो वो भी होगी, आयरन यदि कम है तो वो भी पूरा होगा। आयरन की कमी से क्या होता है कि आपको आयरन की कमी से ब्लड के सेल कमज़ोर पड़ते हैं, तो इससे अगर जो खाते हैं तो ब्लड के सेल बहुत अच्छे बनते हैं और ब्लड की कमी को तुरंत पूरी करता है ये चुकंदर, जिसको कहते हैं सुगर बीट्स, चुकंदर।